Hello ladies and gentleman, this side Sumit Sharma and once again आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे। एंड बहुत ही शानदार मैं ई बुक्स ला रहा हूँ आप लोगों के लिए। डिस्क्रिप्शन में जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं मेरी ई बुक्स को। आगे बढ़ते हैं। Area bounded by the curve y equals to sine x, sine inverse x and y equal to cos inverse x and x axis. हमें area bounded by these two curve find करना है। एंड uh, मैंने आप लोगों के लिए ग्राफ भी बना दिया है यहाँ पे। सो, मैंने ग्राफ बना दिया है, लेकिन ये ग्राफ आप लोगों को याद रखना पड़ेगा। एक्चुअली ये जो है, ये वाला ग्राफ मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, ये है sin inverse x का ग्राफ जो कि ऐसे बनता है, और ये है cos inverse x का ग्राफ जो कि कुछ ऐसे बनता है, राइट। बहुत से लोगों को ये ग्राफ पता होगा, अगर नहीं पता है आप लोगों को तो मेरी प्लेलिस्ट में जाइए, आप लोगों को कर्व tracing सीख सकते हैं और ग्राफिकल इंटरप्रिटेशन भी सीख सकते हैं। ओके, सो नाउ हम लोग देखेंगे कि ये cos inverse x और sin inverse x कहाँ पे एक दूसरे को कट करते हैं। मैं अपने पेंसिल का कलर बदल लेता हूँ। सो ये देखिए, ये पॉइंट है जो ये रेड कलर से, ये कौन सा पॉइंट है, इसको हम फाइंड करने के लिए क्या किया है हमने, sin inverse x और cos inverse x दोनों ग्राफ की जो इक्वेशंस हैं उनको इक्वल कर देंगे हम लोग। इक्वल करेंगे तो हमें मिलेगा sine inverse x upon cos inverse x जो कि tan inverse x होता है, और ये हो जाएगा गलत, राइट। बहुत से लोग पहली बार में यही मिस्टेक कर देंगे और uh, क्या डाल देंगे, एक्स की वैल्यू पाई बाई फोर डाल देंगे, राइट। एक्स की वैल्यू यहाँ से पाई बाई फोर आ जाएगी, लेकिन ये ऐसा है नहीं। ये एक्स एक्सिस पे ये वाली वैल्यू आ रही, ये वाली वैल्यू जहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं दोनों ग्राफ, इसकी वैल्यू है वन बाई रूट टू। कैसे आई, इस तरीके से आई। देखिए sine inverse x equals cos inverse x, cos inverse x को हमने लिखा क्या, pi by two minus sine inverse x. I hope आप सब लोगों को दिख रहा होगा, sin inverse x लिखा हुआ है। ओके, नाउ आगे देखेंगे आगे क्या हो गया यहाँ पे, sin inverse x इधर चला आएगा, क्या हो जाएगा, two sine inverse x is equals to pi by two. All right, इतनी बात तो आप लोगों को क्लियर होगी अच्छे से। Now sine inverse x is equals to pi by four यानी x is equals to sine pi by four, और साइन पाई बाई फोर की वैल्यू हमें पता है क्या होती है, one by root two. Okay, so x जो ग्राफ है, दोनों ग्राफ कहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं, x equal to one by root two पे। ओके, आई होप आप सब लोगों को दिख भी रहा होगा। एंड हमें कौन सा एरिया फाइंड करना है, मैं जूम कर देता हूँ, आप लोगों को दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये जो शेडेड एरिया है हमें ये फाइंड करना है, राइट, ये वाला एरिया, ठीक, ये वाला एरिया हमें फाइंड करना है। एंड तो हम लोग इसके लिए क्या करेंगे, देखिए मैं आप लोग को पहले एक गलत तरीका बताऊंगा, फिर आप लोगों को एक सही अप्रोच बताऊंगा, राइट। दो मेथड मैं यूज़ करूंगा, H S method and V S method. H S क्या होता है, वर्टिकल स्ट्रिप्स। वर्टिकल स्ट्रिप्स में हम लोग क्या लेते हैं, वाई डी एक्स फॉर्म लेते हैं। वाई डी एक्स का मतलब ये वर्टिकल स्ट्रिप्स देखिए बनी हुई vertical strip, right. So Y D X हम लोग फॉर्म लेते हैं। तो इस तरीके से अगर हम लोग देखेंगे तो ग्राफ के ज़रिए आप देखिए, अगर आपको दिखेगा तो जीरो से लेकर के वन बाई रूट टू तक गया है। ओके, फिर वन बाई रूट टू से वन तक हमने लिया है, ठीक। अब देखिए इसी इसी हिसाब से मैंने पहले sin inverse x के लिए लिखा है जीरो से one by root two sine inverse x, right, क्योंकि जीरो से वन बाई टू में कौन सा ग्राफ आपको मिल रहा है, देखिए जीरो से वन बाई टू में मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ जूम करके। ये देखिए जीरो से one by two, one by root two कौन सा ग्राफ है, ये वाला ग्राफ। और ये ग्राफ क्या है, sin inverse x. ऊपर देखिए मैंने लिखा था ये ग्राफ कौन सा है, sin inverse x. ओके, एंड उसके बाद वन बाई रूट टू से यहाँ से यहाँ तक वन तक कौन सा ग्राफ है, cos inverse x. ओके, ये cos inverse x का ग्राफ है वन बाई रूट टू से वन, वन तक। ओके, इसीलिए हमने ऐसा लिखा है। Okay, one by root two से वन का ग्राफ cos inverse x, ये वाला ग्राफ है। ये कौन सा मेथड है, V S method, vertical method. और मैंने यहाँ पे लिख भी रखा है, बहुत लोग पढ़ लिए होंगे, it is very difficult to integrate. हाँ, अगर sin inverse x का आपको इंटीग्रेशन आता है तो आप लोग डेफिनेटली करिए, लेकिन मुझे नहीं लगता बहुत ज़्यादातर स्टूडेंट को, नब्बे परसेंट लोगों को ये चीज़ नहीं आती है। तो क्या करेंगे हम लोग, H S H S method use करेंगे, यानी हॉरिजॉन्टल स्टेप्स लेंगे, राइट, यानी विद रिस्पेक्ट टू वाई हम लोग इंटीग्रेट करेंगे, राइट। क्या होता है, जीरो से pi by four x upper minus x lower d y, बहुत ही सिंपल मेथड जो हम लोग करते थे। अब ये एक्स अपर क्या है और एक्स लोअर क्या है, आप लोग ग्राफ देखिए ज़रा। तो ग्राफ आपका कुछ इस तरीके से बना हुआ है। किस तरीके से, ये देखिए, मैं आपको अगर थोड़ा सा और जूम करके एक्सप्लेन करूँ तो देखिए ध्यान से। आ, ये देखिए, ये जो ग्राफ है किसका है, ये sin inverse x का है, मैंने लिख रखा है। एंड ये वाला जो ग्राफ है ये क्या है, ये cos inverse x का है। तो हम लोग क्या करेंगे, ये वाई एक्सिस है आपकी, ये वाई एक्सिस, तो जीरो से पाई बाई फोर, ये वाली कौन सी है, पाई बाई फोर, ये वाला पॉइंट और ये वाला जीरो ओरिजिन, राइट। सो क्या हो रहा है यहाँ पे, हम लोग क्या करेंगे, ये पूरा एरिया पहले फाइंड करेंगे। ये पूरा एरिया कैसे, cos inverse x को इंटीग्रेट कर देंगे, कहाँ से कहाँ तक, जीरो से पाई बाई फोर तक इंटीग्रेट कर देंगे, पूरा एरिया आ जाएगा। फिर स्मार्ट लोग समझ गए हैं मैं क्या कहना चाहता हूँ। फिर क्या करेंगे, फिर ये जो sin inverse x वाला है, ध्यान से देखिए, पूरा एरिया हमने फाइंड किया। फिर क्या फाइंड किया, sin inverse x का एरिया कहाँ से, जीरो से पाई बाई फोर तक माइनस कर दिया हमने, ठीक। cos inverse x अपर वाला ग्राफ ये वाला माइनस लोअर वाला graph, x upper minus x lower, lower कौन सा है, sin inverse x. ओके, तो हम लोग क्या किए, ये वाला एरिया माइनस कर देंगे तो बचेगा कौन सा, ये वाला एरिया जो कि हमें फाइंड करना था, राइट। I hope आप सब लोग समझ रहे होंगे। सो, इसी वजह से हमने क्या किया, हमने यहाँ पे y की वैल्यू, x की वैल्यू निकाला है। कैसे, y equal to cos inverse x दिया हुआ था, x की वैल्यू क्या आ जाएगी, cos inverse इधर चला आएगा, cos y हो जाएगा, ये अपर है, क्या है अपर। इसी तरह सिमिलरली लोअर हम लोग निकाल लेंगे, x is equal to sine y, ये लोअर है हमारा। So x upper minus x lower, cos y minus sine y रख देंगे। तो cos y का इंटीग्रेशन साइन वाई होता है, साइन वाई इंटीग्रे साइन वाई का इंटीग्रेशन माइनस cos y होता है। इस वजह से देखिए यहाँ पे प्लस आ गया, यहाँ माइनस था ना तो यहाँ पे प्लस आ गया। ओके, नाउ अब वैल्यू रख देंगे, upper limit minus lower limit. अब अपर लिमिट रखेंगे sine one one by root two और कॉस पाई बाई फोर क्या होता है, one by root two and minus lower limit जो कि जीरो आ जाएगी। एंड इसको सिंप्लीफाई करेंगे आप लोग तो टू अपॉन रूट टू आएगा माइनस वन, एंड फाइनली हमारा आंसर क्या आ जाएगा, रूट टू माइनस वन। ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था एंड इसको हम लोग किससे, किस मेथड से हम लोगों ने किए, एच एस मेथड। सो इस क्वेश्चन को करने का मेरा यही उद्देश्य था, मैं आपको ये सिखाना चाहता हूँ कि कभी-कभी विद रिस्पेक्ट टू जब एक्स इंटीग्रेट ना हो, यानी वी एस मेथड ना लगे, जनरली हम लोग वी एस मेथड लगाते हैं, लेकिन वी एस मेथड काम ना करें, ठीक है, तो आप लोग वी एस मेथड मतलब with respect to d x, right. V S method में क्या आता है डी एक्स, और एच एस मेथड में क्या आता है डी वाई। सो अगर डी एक्स, डी एक्स में अगर आपका इंटीग्रेशन ना हो पाए, पॉसिबल ना हो, या एरिया फाइंड करने में कोई डिफिकल्टी आए, तो डी वाई मेथड आप लगाइए, ठीक है।
डी इस इस तरीके से आप याद रखिए या फिर आप एच एस मेथड के ज़रिए याद रखिए, ठीक है। सो, ये क्वेश्चन बहुत ईजी था। Thank you for watching this video. अगर आपको पसंद आए आप लाइक कर सकते हैं वीडियो एंड मेरी ई बुक्स आप डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत सॉल्व क्वेश्चन मैंने बहुत ही अच्छे से सॉल्व करके आप लोगों के लिए ई बुक बना दी है। pdf के फॉर्म में आप जाकर मेरी वेबसाइट पर डाउनलोड कर सकते हैं सारी e books. Thank you for watching this video. Make sure like the video and hit the subscribe button.